Hello viewers, welcome to my channel ANGEL GABRIEL TAROTS and this video I made for Cancer. कर्क राशि के लिए मैसेज है कि November के month में आपको ज़िंदगी खुल के जीना बहुत ज़रूरी है। बहुत बंद के मत रहिए, थोड़ा सा लोगों से मिलिए और उनसे थोड़ा सा आइडियाज़, वो उनके कभी कभी होता है ना कि उनकी एडवाइसेस हमें अच्छी लगती हैं। कभी कभी किसी की बातचीत में कभी कभी हमको ऐसे अच्छे आइडियाज़ मिल जाते हैं कि हम अपनी ज़िंदगी सुधार सकते हैं। तो लोगों से थोड़ा सा मिलिए, थोड़ा सा एक्सपेंड करिए अपना दायरा। और जो भी प्रश्नों के उत्तर आप, जो आपको चाहिए हैं, अगर अपनी अंतरात्मा से ज़रूर बात करिए। एक बार, कई बार ऐसा होता है ना कि हम दुनिया भर में घूम रहे होते हैं, कोई कुछ कह रहा है, कोई कुछ कह रहा है, लेकिन आपको कहीं अपने प्रश्नों के उत्तर नहीं मिल रहे। तो जो भी क्वेरीज हैं, कन्फ्यूजन्स हैं, एक बार मेडिटेशन करके अपने आपके जो स्पिरिट गाइड, जो एंजल्स हैं, उनसे एक बार ज़रूर से सलाह लीजिए। प्रेयर करेंगे तो आपको आंसर्स मिलेंगे। एक्चुअली एंजल्स मैसेज कर रहे हैं कि आंसर्स आर विद इन यू, मतलब उत्तर आपके अंदर ही है। और आज ज़िंदगी आपके यहाँ पे नए तरीके से शुरू होने वाली है। एक न्यू साइकिल का Card आया, बहुत ही अच्छा होता है ये, मतलब सारे बंधन और ऑब्स्टिकल्स जितने भी हैं सब कुछ हट जाएँगे और ज़िंदगी नए तरीके से ये शुरू होने वाली है अब आपकी। तो ये एक अच्छा समय है November में, कुछ नया करना चाहते हैं या पुरानी चीज़ कोई चली आ रही उसमें कुछ नया करना चाहते हैं, नए लोगों से मिलना ये होगा आपके साथ, नए लोग, नए अपॉर्चुनिटीज़, कुछ नया अपॉर्चुनिटीज़ के फॉर्म में कैसे भी हैप्पी मोमेंट्स। और वैसे भी प्लेजर और पैशन का तो बहुत ही अच्छा Card है। मैसेज आया है कि यहाँ पे आपको अपने काम के प्रति बहुत इंटरेस्ट आएगा, मज़ा आएगा आपको अपने professional life में। इंटरेस्ट का अगर काम है तो और करना भी चाहिए। और आपको यहाँ पे प्लेजर्स हैं, that means कि हो सकता है कि आप किसी पार्टी इवेंट्स में छोटी मोटी कोई हो या घर में ही कुछ अगर कुछ छोटी सी पार्टी हो जाए, कुछ एंजॉयमेंट हो जाए तो आपको अच्छा लगेगा। प्लेजर्स हैं इस वक्त, खुशियाँ हैं। अगेन यहाँ पे आपके लिए पैशन का ही यहाँ पे मैसेज आया था, बहुत एक्साइटमेंट रहेगी। अग्नि तत्व बहुत अच्छा दिख रहा है। रूट चक्रा और स्वाधिष्ठान चक्र, नीचे के जो चक्र होते हैं इनका कलर ही यही होता है, रेड ऑरेंज कलर। इस रंग के कपड़े पहनिए, इस रंग के ऑब्जेक्ट्स यूज़ करिए, इस रंग के जो, जो इटेबल्स हैं उनको खाइए, जो खाने की वस्तुएँ हैं उनको, उनको सेवन करिए, जैसे कि एप्पल हो गया, अनार हो गया, ये रेड कलर ऑरेंज कलर के जो होते हैं, और ड्रिंक ले सकते हैं आप। और यहाँ पे इससे क्या होगा ना, आपका कलर जो है वो कलर आपको बॉडी पे जब लगेगा तो वो चक्र कहीं ना कहीं आपके जो नीडेड है वहाँ पे आपको पूरा पूरा रिक्वायरमेंट आपको हो जाएगी। तो उससे क्या होगा कि आपकी ज़िंदगी में एक्साइटमेंट रहेगी, कार्य करने की क्षमता रहेगी और गंभीरता भी रहेगी। इससे क्या होगा कि सक्सेस मिलेगी अल्टीमेटली, चाहे आपका relationship हो और चाहे आपका professional life हो। तो अपने एक अग्नि तत्व को अच्छा बना के रखिए। मेडिटेशन के दौरान रेड कलर ऑरेंज कलर की लाइट को देखने की कोशिश करिए।
और नीचे जो रूट चक्र और स्वाधिष्ठान चक्र की तरफ जो होता है वो आप मेडिटेशन से भी उसको करेक्ट कर सकते हैं ताकि आपकी एनर्जी सेफ रहे एटलीस्ट चक्रा की। इंट्यूशन पावर बहुत अच्छी रहेगी, चीज़ें पहले से ही भाप लेना कि क्या अच्छा है क्या बुरा है, अगले जने के दिल में क्या चल रहा है, क्या मतलब एक होता है ना कि एक्सपीरियंस्ड लोगों के पास ये चीज़ होती है, जो थोड़े स्पिरिचुअल होते हैं, ऊपर वाले से कनेक्टेड होते हैं, उनको स्पिरिट गाइड जो एंजल्स मैसेज कर ही देते हैं कि यस आ, ये चीज़ होने वाली है तो आपके लिए ये अच्छा है, ये मत बोलो, ऐसे नहीं। तो ये चीज़ अच्छी दिख रही है। आपके अंदर के खुद की जो नॉलेज है, अंदरूनी जो ज्ञान है, उस पर ज़्यादा फोकस करिएगा, उस पर ज़्यादा विश्वास करिएगा, ना कि दूसरों पे बहुत ज़्यादा। सुन लीजिए, लेकिन एक बार अपनी अंतरात्मा से पूछ लीजिएगा सही है कि नहीं। और स्पिरिचुअल एक्टिविटीज़ करना बहुत अच्छा रहेगा। आप किसी भी रिलीजियस धार्मिक प्लेसेस पे जा कर के कुछ डोनेट करना चाहते हैं, कुछ दान करना चाहते हैं, अच्छा रहेगा। पूर्णिमा या अमावस्या वाले दिन ज़्यादा फलित होता है ऐसा करना। बाकी दिन भी आप कर सकते हैं शनिवार को, लेकिन पूर्णिमा और अमावस्या वाले दिन कुछ भी दान कराइए, कुछ भी बच्चों को हेल्प कराइए वहाँ पे धार्मिक जगह पे, या किसी गरीब की मदद कर दीजिए। और स्पिरिचुअल रहिए, प्रेयर्स करिए, मंत्र का जाप करिए। जितना अच्छा मंत्र का जाप करेंगे, चैंटिंग करेंगे, उतना अच्छा है। आप मेडिटेशन के दौरान ओम की आवाज़ सुन सकते हैं, ओम का मंत्र का जाप कर सकते हैं, जो भी आपको अच्छा लगता है। धार्मिक बनने की कोशिश करिए और थोड़ा सा प्रेयर्स करिए, अच्छे अच्छे किताबें जो धार्मिक होली जो बुक्स होती हैं उनको पढ़िए, जो भी आपका इंटरेस्ट हो। इससे क्या होगा, एक स्पिरिचुअल पावर मिलेगी, ऊपर वाले से आपको आशीर्वाद मिलेगा, तो ब्लेसिंग्स रहेंगी, तो सब चीज़ें क्या होता है ना, किस्मत अच्छी होती है हम लोग की, उससे उस कर्मा भी अच्छा बनता है हम लोग का स्पिरिचुअल रहने से। अगर आपको किसी से मदद की ज़रूरत है तो बिल्कुल मांगिए, और चाहे यूनिवर्स से मांगिए, चाहे अपने इष्ट देव से मांगिए, चाहे एंजल से, चाहे स्पिरिट गाइड से, आपके जो एंसेस्टर्स हैं। बहुत अच्छा यहाँ पे Card आया हुआ है कि एंजल्स अलाउ कर रहे हैं कि वो आपके साथ हैं, डिवाइन एनर्जीज जो है वो आपके साथ है, वो कहीं ना कहीं से हेल्प आपको प्रोवाइड करेंगे। मुझे नहीं मालूम कैसे, लेकिन कोई व्यक्ति हो सकता है या कोई इट विल मतलब कोई आइडिया माइंड में स्ट्राइक कर सकता है, कोई सोल्यूशन भी आपको हो सकता है मिल जाए, या कहीं से कुछ सुन लिया आपने। बस मन में एक बार ज़रूर से मन ही मन अगर आप हेल्प मांगेंगे, मदद मांगेंगे ऊपर वाले से, तो ज़रूर मिलेगी, वो किसी भी फॉर्म में आ सकती है। उसको एक्सेप्ट करिएगा। यहाँ पे एंजल्स कह रहे हैं वो आप एक्सेप्ट करिए। और relationship में प्यार बहुत ज़रूरी है। Take a chance on love, when we love our lives are changed forever. जब भी हम प्यार करते हैं किसी से तो हमारी ज़िंदगी बदल जाती है, एंजल्स मैसेज कर रहे हैं। तो कोई ऐसी प्यार की तलाश है अगर आपको, कोई लव मेट, कोई सोल मेट, कोई एक अच्छी सोल जो आपको बहुत सपोर्ट करती हो, वो कोई भी हो सकती है परिवार में, आपके भाई बहन में या आपके फ्रेंड सर्कल में, तो उसको वैल्यू करिए और उसको एक बार चांस ज़रूर दीजिए।
ये जब आप प्रेयर्स करेंगे तभी पॉसिबल है, अच्छी चीज़ें तभी आएंगी स्पिरिचुअल होने से, जो मुझे लग रहा है, जो एंजल्स मैसेज कर रहे हैं। Pause and allow things to unfold. थोड़ा सा धीमे धीमे आराम आराम से, जल्दबाजी काम मत करिएगा, धीमे धीमे आराम से कोई भी ज़िंदगी के फैसले लेने हों, ये नहीं कि लगातार काम करते आ रहे हैं और थक गए। थोड़ा सा रिलैक्स करिए, थोड़ा सा रेस्ट करना ज़रूरी है, धैर्य बना के रखिए। किसी का मैसेज नहीं आ रहा है तो वेट करिए, हो सकता है कहीं कोई प्रॉब्लम फंसा हो, कुछ सोच रहा हो, तो ज़रूरी है कि अगले जने को भी थोड़ा सा समय दीजिए, थोड़ा सा धैर्य बना के रखिए, धीमे धीमे चीज़ों को आराम आराम से सोच समझ के तब करिए, जल्दबाजी मत करिएगा किसी भी चीज़ में, चाहे relationship हो चाहे professional life हो। इस वक्त एंजल्स यही मैसेज कर रहे हैं, रेस्ट करिए, आराम से रिलैक्स करिए और दोबारा फिर से आप अपने वर्क पे जा सकते हैं। एंजल स्पिरिट गाइड्स का मैं बहुत देर से कह रही थी और आखिरी में यहाँ पे मैसेज आया भी था, तो खुद ही उन्होंने गिराया था। अगर आप इंग्लिश वीडियो देखेंगे तो उसमें ये एंजल स्पिरिट गाइड्स का जो Card था वो गिरा था। तो बट ऑब्वियस है कि आपको उनसे कनेक्टेड रहना है, जो डिवाइन एनर्जीज हैं, पॉजिटिव एनर्जीज हैं, उनसे आपको कनेक्टेड रहना है, बहुत ज़रूरी है। प्रेयर्स करिए, धार्मिक स्थानों पे जाइए और वहाँ पे मदद करिए। स्पिरिचुअल एक्टिव मंत्र का, देखिए मंत्र का जाप, जप जो होता है ना, जप माला आप ले आइए, वो जाप करिए। कोई भी बीज मंत्र जो आपको शांति देता हो, मेडिटेशन करिए। इससे क्या होगा, आप जो पॉजिटिव एनर्जीज है ना आपके आसपास, उनसे आप कनेक्ट हो पाएंगे। और यहाँ पे पर्सनल पावर आपकी अच्छी दिख रही है, आपकी जो व्यक्तिगत पावर है, काम करने की जो क्षमता है, जो कैपेसिटी है, वो बहुत है, तो उसको सही दिशा पे लगाइए। और ये मतलब हार मत मानिएगा, सेल्फ डिटर्मिन्ड रहिए, ठान लिया एक बार तो उसको ज़रूर करिए, अच्छा लगता है करिए। और दोबारा से ट्रीटमेंट की बात कह रहे हैं, दोबारा से ऐसा होता है ना कि कई बार ऐसा होता है हम चोटिल हो जाते हैं काम कर करके, कई समय से बहुत समय हो गया वो काम ही नहीं बन रहा। एंजल्स मैसेज कर रहे हैं दोबारा एक बार फिर से ट्राई करिए और फिर से प्रार्थना करिए ऊपर वाले से। ट्रीटमेंट का यहाँ पे आया हुआ है और यहाँ पे आपका कॉन्फिडेंस दोबारा से जागृत करने की बहुत ज़रूरत है। जो कॉन्फिडेंस कहीं आपको लूज़ हो गया है, कहीं पे ऐसा लगता है कि काम नहीं बन रहा या कॉन्फिडेंस नहीं है, relationship में भी नहीं है, काम में भी नहीं है, तो दोबारा से उसको करिए। जो मैं यहाँ बता रही हूँ उसको करिए। एंजल्स जो मैसेज कर रहे हैं उसको प्लीज़ ज़रूर करिए, क्योंकि यहाँ ये मैसेज अगर आपके पास पहुँच रहा है वीडियो, तो ये ज़रूर से आप लोगों के लिए ही मैसेज है, पहुँचाएंगे, क्योंकि ये यूनिवर्स हम इसी के अंदर हैं, तो वो जो यूनिवर्स मैसेज कर रही है वो आप ही के लिए है, वो आपको आपके यहाँ जा रही है, दैट मीन्स कि आपके मोबाइल पे वो किसी मकसद से दिखा रहा है ऊपर वाला, तो उसको ज़रूर से उसको गौर से देखिए और समझिए। और दोबारा से ट्रीटमेंट का Card है, दैट मीन्स कि दोबारा से चीज़ों को ट्रीट करने की ज़रूरत है, ठीक करने की ज़रूरत है, करेक्ट करने की ज़रूरत है, तो वो आप करिए।
सो, मुझे लगता है आपको मैसेजेस बहुत क्लियर हो गए होंगे डिवाइन एनर्जी से। और so thank you so much, thank you so much.